Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं Priyanka. सो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं insight cosmetics की matte lipstick एंड ये है लिक्विड matte lipstick. एंड दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इसे मैंने पर्पल डॉट कॉम से लिया था एंड मैंने पर्पल हॉल पे आपके साथ ये जो प्रोडक्ट है इसे मैंने शेयर भी किया था। सो, uh, दोस्तों मैं uh, कभी भी लिक्विड matte lipstick उतना ज़्यादा परचेज़ नहीं करती हूँ क्योंकि मुझे पसंद ही नहीं आता है लिक्विड मैट, क्योंकि लिक्विड मैट होता है ना ऐसा कि मेरी लिप्स ये बहुत ज़्यादा ड्राई कर देता है एंड यहाँ यहाँ पैची पैची सा कर देता है। सो, मैं हमेशा क्रीमी मैट लिपस्टिक्स ही पसंद करती हूँ एंड बुलेट लिपस्टिक्स ही मैं हमेशा पसंद करती हूँ। लेकिन इसका रिव्यू इतना ज़्यादा मैंने देखा था यूट्यूब में कि सब इसके बारे में बात कर रहे थे, सब इसे लगा रहे थे, यूज़ कर रहे थे, तो मैंने सोचा क्यों ना मुझे भी इसे ट्राई करना है, तो इसी वजह से मैंने मंगा लिया। नहीं तो मैं उतना ज़्यादा परचेज़ नहीं करती हूँ लिक्विड मैट। अगर मुझे ये वाला पसंद आ गया तो ही मैं इसका अनदर शेड परचेज़ करूँगी, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इसके बारे में बात करते हैं। एंड इसमें जो लिखा हुआ है ये है insight matte lip ink and यहाँ पे लिखा हुआ है ये है water proof long lasting matte lipstick. So so यहाँ पे लिखा हुआ है ultra matte flawless texture, smudge proof, water proof, long lasting, non transfer and one stroke application, light weight formula and paraben free and cruelty free product है ये। एंड ये इसमें क्लेम करते हैं कि ये स्मच प्रूफ है, वाटर प्रूफ है एंड हो सकता है किस प्रूफ भी है। एंड uh, क्योंकि लिक्विड मैट जो lipstick होता है वो किस प्रूफ होता है एंड लॉन्ग लास्टिंग है एंड ये वन स्ट्रोक एप्लीकेशन है, मतलब इसका पिगमेंटेशन जो है वो बहुत ज़्यादा हाई कवरेज वाला पिगमेंटेशन है एंड वही हम लोग आज देखेंगे। और ये बहुत ज़्यादा अल्ट्रा फ्लॉलेस इसका फिनिशिंग है, बहुत ज़्यादा लाइट वेट है, तो वही चीज़ देखेंगे। चलिए दोस्तों इसे ट्राई करते हैं। एंड ये कुछ इस तरीके का कार्डबोर्ड पैकेजिंग के साथ आता है एंड यहाँ पे जो एक पैकेजिंग पे ऐसा एक मार्क किया गया है, उस मार्क पे आपको एग्जैक्टली कलर पता चल जाएगा कि कैसा कलर आपके, मतलब आपके पास अगर ऐसा lipstick बहुत सारा है तो आपको ढूंढने में दिक्कत होगी, तो आपको इस तरीके से पता चल जाएगा अगर आपके पास बॉक्स है तो। या तो फिर आप बॉक्स को फेंक भी सकते हो और ऐसे भी आप रख सकते हैं, क्योंकि इसका जो बॉडी बॉडी है lipstick का जो पैकेजिंग है यहाँ पे यहाँ से भी आपको दिखाई देगा कि इसका कलर कैसा है। एंड इसका पैकेजिंग मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा, बहुत खूबसूरत है इसका पैकेजिंग। जस्ट आप देख सकते हैं एकदम ही ब्लड रेड कलर इसका lipstick का शेड है, बहुत खूबसूरत सा इसका शेड है। तो फिर चलिए दोस्तों आ, मैं इसे अप्लाई करके आपको दिखाती हूँ। एंड इसका जो कैप है वो एकदम वाइट कलर का है, सो बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल है एंड छोटा सा ही है, इतना सा ही है, सो आप इसे अपनी बैग में भी कैरी कर सकते हो।
सो, मैंने ऑलरेडी अपनी लिप्स पे लिप बाम लगा लगा के ही रखा है एंड मैं फिर से दोबारा लिप बाम लगा रही हूँ एंड इससे मैं अपनी लिप्स को जो है ना वो मसाज कर रही हूँ क्योंकि लिक्विड मैट जो lipstick होता है ना वो बहुत ज़्यादा ड्राई करता है लिप्स को एंड पैची भी होता है। सो, इसी वजह से मैं सबसे पहले लिप बाम लगा के उसे एक्स्ट्रा में रिमूव कर लूँगी। एंड आप भी ऐसा ही करना। एंड अल्ट्रा स्मूथ लिप्स पे आप अपनी जो lipstick है वो अप्लाई करना। लिप्स पे कोई एक्स्ट्रा स्किन या तो फिर कोई ड्राइनेस नहीं होना चाहिए। सो, मैंने लिप बाम को अप्लाई करके आ, मैं उसके आ, थोड़ा सा मैंने एक्स्ट्रा जो लिप बाम है उसे मैंने रिमूव कर लिया है एंड मेरे लिप्स जो है वो सुपर सॉफ्ट हो गए हैं। एंड इसके बाद मैं ना एक लिप बाम सॉरी एक लिप लाइनर से अपनी लिप्स को ड्रॉ कर लूँगी। सो, चलिए दोस्तों इसे अब अप्लाई करते हैं। एंड उतना ज़्यादा भी लिप बाम आपको रखना नहीं है थोड़ा सा आपको आ, मतलब एक्स्ट्रा को आपको निकाल देना है। एंड एक्स्ट्रा जो lipstick है ना उसे आप इस तरीके से अपनी बॉटल में ट्रांसफ़र कर दीजिए। And then applicator and applicator आप जस्ट देख सकते हैं कितना ज़्यादा अच्छा एप्लीकेटर है। एंड जैसे कि लैक्मे में एप्लीकेटर आता है ना वैसा ही इसका एप्लीकेटर है। सो, दोस्तों मैंने इसे अप्लाई कर लिया है एंड uh, इसका टेक्सचर मुझे अच्छा लगा काफ़ी ज़्यादा एंड ये uh, उतना ज़्यादा भी uh, मतलब पैची सा नहीं हो रहा है जैसे कि मैंने मैट मी का यूज़ किया था एंड हुदा ब्यूटी का ड्यूब यूज़ किया था तो उसमें पैची पैची सा होता होता था। लेकिन इस इसने बिल्कुल भी वैसा नहीं किया ये बिल्कुल मेरी लिप्स पे एग्जैक्टली बैठा है। जी हाँ।
एंड जब ये ड्राई हो जा हो गया तो थोड़ा सा मुझे ऐसा फील हो रहा है कि बहुत ज़्यादा मतलब एक कागज़ कागज़ पे जैसे कि आप हाथ डालोगे वैसा फील होता है ना, वैसा फील हो रहा है। एंड ये बिल्कुल ही सूख चुका है, ठीक है। एंड मैंने दो तीन कोट अप्लाई किया, कर लिया है। एंड जो लोग एवरी डे lipstick लगा के रखना पसंद करते हैं, एकदम ही मैट ट्रांसफ़र प्रूफ, उन लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। एंड मैं इसे और थोड़ा सा टाइम दूंगी प्रॉपरली सूखने के लिए, तब मैं आपको इसका किस प्रूफ टेस्ट करके दिखाऊंगी। सो, ये बिल्कुल ही ट्रांसफ़र मतलब सूख गया है, ये बिल्कुल ही ट्रांसफ़र अब नहीं होगा। एंड मैं आपको किस प्रूफ टेस्ट करके दिखाती हूँ। सी सो मेरे हैंड पे आ, कोई सा भी आ, निशान नहीं आया है। सी एंड ये एग्जैक्टली uh, जैसा कि lipstick मैंने लगाया था वैसा ही है। एंड हाँ, थोड़ा सा आपकी जो लिप्स है वो ड्राई हो सकता है कभी कभी, आप आप इसे मतलब लिप बाम से टचअप कर सकते हैं, या तो फिर ये उतना ज़्यादा भी ड्राई नहीं लग रहा है मुझे। एंड इसका फार्मूला मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। एंड हो सकता है लगाते लगाते यूज़ करते करते मैं इसे और समझूँ। एंड जो भी आ, मैंने फ़र्स्ट एक्सपीरियंस इसका किया है तो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा ही लगा है। एंड इसका और भी आ, जो कलर्स है मैं डेफिनेटली ट्राई करूँगी, ठीक है। मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा है। एंड इसका जो और एक शेड है ना वो आ, है जॉयफुल बोल के कुछ, सो वो एकदम ब्राउन शेड है, उसे मैं परचेस करूँगी। एंड इसका जो नेम है वो है ब्लडी हेल, जो कि ज़ीरो टू नंबर है इसका। बहुत अच्छा इसका शेड है, एकदम ही ब्लड रेड। एंड मैं आपको हैंड स्वॉचेस दिखा देती हूँ। सो, ये है इसका हैंड स्वॉचेस एंड एकदम ही ब्लड रेड कलर है इसका, जस्ट आप देख सकते हैं, एकदम सिंदूर का आलता का कलर है इसका। एंड इसमें ना थोड़ा सा पिंकिश हिंट है, जो कि आप अगर एक ब्राइड होने जा रहे हो तो आपके लिए ये बहुत अच्छा lipstick होने वाला है। अगर आपने आ, कोई lipstick अगर आप अफोर्डेबल रेंज पे ढूंढ रहे हैं ना, तो आप ये वाला कलर आप चूज़ कर सकते हैं। बहुत अच्छा वाला शेड ये आपके लिए होने वाला है। सो मुझे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। सी सी सो, बहुत अच्छा शेड है। अगर आप चाहते हैं तो आप इसे बिल्कुल ले सकते हैं ब्लडी हेल एंड या एंड मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। सो, मेरी ये सो, मेरी ये वीडियो अगर आपको पसंद आई हो, ये lipstick पसंद आई हो, इसका कलर पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा and subscribe to my YouTube channel and bell icon को ज़रूर हिट कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली जो नोटिफिकेशन है वो आपके पास इजीली पहुंच सके। एंड um, ये lipstick जो है बिल्कुल ट्राई कीजिएगा, बिल्कुल अच्छा मतलब फार्मूला है इसका। मैं तो बस लिक्विड मैट का फार्मूला से ही मैं बहुत ज़्यादा टेंशन हो जाती थी कि लिक्विड मैट का फार्मूला अच्छा होना चाहिए, उतना ज़्यादा पैची पैची शायद मैटमी का अच्छा नहीं है इसी वजह से। लेकिन बहुत सारे लोगों का रिव्यू देखने के बाद ही मैंने ख़रीदा था, लेकिन अच्छा नहीं था। लेकिन इनसाइट का मुझे बहुत अच्छा लगा, एकदम हाई एंड ब्रांड की जैसा इसका टेक्सचर है। इसका जो मतलब एप्लीकेटर आप देख सकते हो इसका जो कितना अच्छा इसका एप्लीकेटर है। जस्ट गाइस जैसे कि लैक्मे का एप्लीकेटर होता है ना, वैसा ही इसका एप्लीकेटर है। एंड एकदम ही आपको इस तरीके से अप्लाई करना है एंड ये बहुत खूबसूरत तरीके से लिप्स में बैठ जाता है एंड अप्लाई हो जाता है। सो इसका एप्लीकेटर भी बहुत अच्छा लगा मुझे। सो या एंड सो मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा एंड प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा एंड इसे आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं। And bridal purpose, party purpose आप इस टाइप की कलर अगर आप यूज़ करोगे तो बहुत अच्छे लगोगे। एंड एवरी स्किन टोन पे ब्लडी हेल शेड बहुत अच्छा लगने वाला है। सो ट्राई ज़रूर करना, बहुत अच्छा लगेगा आपको। सो या बाय बाय।